हेलो भाइयों दोस्तों, आज मैं आपको मिलाने जा रहा हूं हमारे एक ऐसे स्टूडेंट से जिन्होंने ssc gd में अपनी प्रतिभा से और अपने हुनर से 17वीं रैंक हासिल की है। तो इनकी जो रैंक है वो 17 है। वैसे देखो मैं आपको बताऊं बेटा, इनकी जो रैंक है वो और अप होनी चाहिए थी, क्योंकि इनके जो मार्क्स हैं वो जो फर्स्ट रैंक स्टूडेंट है उससे मात्र एक मार्क्स कम है। लेकिन उनके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट था, इनके पास वो नहीं था, तो उनको 8 नंबर का वहां से बेनिफिट मिला। तो इनकी जो रैंक है वो 17th rank आई है। तो ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में, क्योंकि किसी भी एग्जाम में जहां लाखों लाखों में स्टूडेंट अपीयर होते हैं और उनमें से कोई एक स्टूडेंट और फर्स्ट सेकंड एंड 17वीं 12वीं 13वीं रैंक लेके आता है, तो ये ऑल इंडिया एक्चुअली क्या है कि जो ssc gd का एग्जाम्पल है, वो जो एग्जाम है वो आपका ऑल इंडिया लेवल पर होता है। जैसे मान के चलो स्टेट लेवल का एग्जाम है, अगर उसमें रैंक 1 या सेकंड या 17th आती है, वैसे वो भी बड़ी बात है, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि ऑल इंडिया हर स्टेट का स्टूडेंट और हर जगह का स्टूडेंट इसमें परीक्षा देता है और वहां पर इनकी 17वीं रैंक है और इनका नाम पूनम है और बहुत अच्छी रैंक। और सबसे बड़ी बात यह है, एक टीचर के लिए, एक अध्यापक के लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती कि ये हमारे इंस्टीट्यूट की ही स्टूडेंट हैं और हमारे ही बीच हमने इनको पढ़ाया है। हमारे जो बैचेज हैं वो इन्होंने लगातार लिए हैं, तो मैं तो अच्छे से जानता हूं क्योंकि मैंने स्पीड टेस्ट भी हम कराते हैं सैटरडे को, तो वहां पर भी ये जो है अच्छे मार्क्स लेके आती थी। तो इनका जो है आज हम आपको बताएंगे कि क्या राज है, ऐसी कौन सी कहानी है जो इसके पीछे छिपी है, इनकी रैंक के पीछे, 17वीं रैंक के पीछे क्या ऐसा छुपा हुआ है, और या एक स्ट्रेटेजी आपके लिए, आप सभी बच्चों के लिए जिसका बेनिफिट आपको मिलेगा, जो बच्चे देखेंगे इस वीडियो को उनको कुछ सीखने को मिले। तो हमारा जो आज का उद्देश्य है वो यही है कि आपको ऐसा कुछ सीखने को मिले जो आपके सिलेक्शन में हेल्प मिले। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि बहुत होशियार हैं, लगातार पढ़ रहे हैं, लेकिन किसी एक रणनीति की वजह से एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो आज इस वीडियो से उन सभी बच्चों को बहुत हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि हम 17वीं रैंक के जो स्टूडेंट्स हैं ये आपको बताएंगे कि इन्होंने कैसे कौन से सब्जेक्ट को कैसे तैयार किया। तो मैं आप इनसे पूछना चाहूंगा कि जैसे बेटा मेरा सब्जेक्ट मैथ है, आप सभी जानते हैं, तो पहले मैं इनसे मैथ्स का ही डिस्कस करना चाहूंगा। तो मैथ्स जो इन्होंने कैसे तैयार किया और बच्चों को आपको ऐसा कुछ बच्चों को बताना है जिससे इनका भी मैथ्स जिनका वीक हो उनका भी अच्छा हो जाए और इनको बेनिफिट मिले। और फर्स्ट ऑफ ऑल आप केवल इनको ये बताइए, आपने अपना जो मैथ है वो कैसे क्या किया और किस तरह से कहां वीकनेस, आपने कैसे उन पॉइंटों को क्लियर किया।
सर मैंने मैथ दोनों तरीके से पढ़ा, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। ऑफलाइन मैंने एसडी कैंपस से पढ़ा था, धर्मेंद्र सर थे, तो मैं ऑफलाइन क्लास लेती थी, वो तो पढ़ती ही थी, लेकिन उसके साथ मैं एक्सरसाइज ज़्यादा लगाती थी, बुक्स के क्वेश्चंस ज़्यादा लगाती थी। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस लगाती थी उतना ही ज़्यादा क्लियर होता था। हर बार कुछ नए क्वेश्चंस निकल के आते थे, उसी हिसाब से मैं लगाती थी। दो बुक मैंने लगाई हैं, वो कई बार लगाई हैं। एक तो मेरे पास किरण की बुक थी, वो मैंने कई बार, कम से कम 3-4 बार लगाई, और एक राकेश यादव सर की भी बुक थी, वो भी मैंने कई बार लगाई।
तो मैथ है वो, उसके लिए जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके बस उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करो और क्वेश्चंस लगाओ।
तो देखो इन्होंने बताया बेटा मैथ के लिए, मैं भी आप जानते हो मैथ्स ही पढ़ाता हूं, प्लस बहुत सारे सिलेक्शन मेरे भी हैं। और बाकी इन्होंने जो बताया है बिल्कुल सटीक आपके लिए कि इन्होंने जो बुक्स हैं वो पढ़ी हैं किरण की, राकेश यादव सर की, बाकी इन्होंने हमसे मैथ्स सीखा है। तो आपको बस वही रणनीति अपना के रखनी है, ऐसी सटीक रणनीति आपकी हर सब्जेक्ट की होनी चाहिए। बाकी जैसे ssc gd में 4 सब्जेक्ट आपके आते हैं तो अकेला मैथ्स से सिलेक्शन तो नहीं होगा, तो बाकी सब्जेक्ट्स भी इन्होंने तैयार किए होंगे। तो मैं इनसे जानना चाहूंगा कि जीएस की जो स्ट्रेटेजी है वो इन्होंने कैसी बनाई, क्योंकि बच्चे सबसे ज्यादा मुझसे, खुद मैं मैथ का टीचर हूं लेकिन मुझसे आगे पूछते हैं सर जीएस में कुछ नहीं हो रहा, क्या करें, जीएस में क्या करना चाहिए। तो मैं इनका अनुभव, आप अपना अनुभव बच्चों को बताएं कि जीएस आपने कैसे तैयार किया है।
सर जीएस मैंने सबसे पहले तो सत्यन सर से पढ़ी थी, एसडी कैंपस में ही पढ़ाते थे वो, ऑफलाइन उनके नोट्स बनाए थे, वो नोट्स मैं बार बार रिवाइज करती थी। और मेरी दोस्त थी एक सपना, मैं उसके साथ उसे बार बार डिस्कस करते रहते थे हम, तो उससे ये है कि हम कुछ भूलते नहीं थे, रिवीजन होता रहता था। और मैंने ऑनलाइन भी पढ़ी है, क्योंकि जीएस एक ऐसा सब्जेक्ट है किसी एक जगह से कवर नहीं हो सकता, वो कहीं ना कहीं जहाँ से हम पढ़ेंगे वहाँ से कुछ नया ही मिलता है। और जीएस के लिए मैंने स्टैटिक भी खूब पढ़ी है, उसके साथ करंट भी खूब पढ़ी है। जैसे कि लोग बोलते हैं कि अपडेट रहते हैं हम फेसबुक और इंस्टा से, तो वो ना चला के और करंट बढ़ाएं तो उससे भी अपडेट रह सकते हैं। तो इस वजह से जीएस के लिए करंट बढ़ाएं और स्टैटिक भी पढ़ें, और उसके लिए ये है कि सबसे ज़्यादा रिवाइज़ करें। जीएस जितनी ज़्यादा रिवाइज़ करोगे उतनी निखर के आती है। और प्रैक्टिस सेट आप ज़रूर लगाएं, वो तो कोई भी सब्जेक्ट हो उसके प्रैक्टिस सेट ज़रूर लगाने चाहिए।
तो प्यारे बच्चों जीएस के लिए आपको क्या करना है, प्रैक्टिस सेट लगाने हैं और रिवाइज करना है। इस पॉइंट में बहुत बड़ी बात है, ये ध्यान रखना बेटा, रिवाइज करना है। बच्चे क्या करते हैं कि नया नया कंटेंट इधर से उधर से पढ़ते रहते हैं लेकिन रिवाइज नहीं करते और चीजों को भूलते जाते हैं। तो ये रिवाइज वर्ड जो है बेटा, रिवाइज जरूर करें। जो चीज आप पढ़ें चाहे कम पढ़ें लेकिन उनको रिवाइज, जिससे वो आपको माइंड में जो है याद रहे, चीजों को आप भूलें ना। उसके अलावा बाकी आपका जो है रीजनिंग एक सब्जेक्ट है तो रीजनिंग, और उसके अलावा आपका सब्जेक्ट जो है एक हिंदी है, तो आपने हिंदी को कैसे कवर किया, हिंदी की स्ट्रेटजी और बताओ बच्चों।
सर मोस्टली ssc gd की बताऊं तो उसमें कुछ ही टॉपिक थे, समथिंग 8 टॉपिक थे, तो उन्हें मैं जैसे एक टॉपिक के लिए 2 दिन रखती थी। पहले मैं डे बना लेती थी कि इसके लिए इतने दिन, इसके लिए इतने दिन, जैसा टॉपिक होता था उसी हिसाब से। तो फिर मैं पहले उस टॉपिक के बारे में पूरा पढ़ती थी कि इसमें क्या है कैसे है, ये नहीं कि उसे बस रटते चलो, चीज़ों को समझो कि ये कहना क्या चाह रहा है, क्या है। आप जितना अच्छे से समझ जाओगे क्वेश्चन उतनी ईजिली निकल जाते हैं। फिर मैं 2 बुक थी मेरे पास, एक अरिहंत की थी, एक लुशियंट की थी।
तो एक टॉपिक पढ़ लिया, फिर एक बुक से क्वेश्चंस लगाए, एक दिन के लिए इतना ही रखती थी। फिर दूसरे दिन उसी टॉपिक को थोड़ा सा रिवाइज करके फिर दूसरी बुक से क्वेश्चन लगाए, एक टॉपिक ख़त्म। ऐसे ही बारी बारी से सारे टॉपिक ख़त्म किए, फिर दोबारा से वही। फिर जितना मतलब मेरे पास टाइम था, जितने मंथ थे, जितनी बार हो पाया मैंने बस कर किया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, बस मैं पढ़ती रही। ये नहीं है कि उसमें गैप नहीं देना चाहिए कि आप एक दिन पढ़ लिए फिर 2 दिन आपने रेस्ट कर दिया, फिर एक दिन पढ़ लिए, ऐसा नहीं। आपको पढ़ना है तो कंटिन्यू पढ़ना चाहिए, उससे हमारी चीज़ें इम्प्रूव होती हैं।
तो बेटा इसमें जो है आपको बताया हिंदी की स्ट्रेटेजी में इन्होंने, और हिंदी में सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट बात रेगुलरिटी बहुत जरूरी है, वो तो आपको बनानी ही पड़ेगी अगर किसी सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है। बाकी एक रीजनिंग का सब्जेक्ट और बताया, तो जल्दी से आप बच्चों को बता दीजिए रीजनिंग को और कैसे पढ़ना है, आपने कैसे रीजनिंग को पढ़ा था।
सर रीजनिंग में मैंने इतने ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाए, उसको मैंने और सब्जेक्ट की अकॉर्डिंग को थोड़ा सा कम टाइम दिया, क्योंकि जिस बच्चे का मैथ अच्छा होता है उसकी रीजनिंग ऑटोमेटिकली अच्छी हो ही जाती है खुद से ही। और एक बुक थी, प्रीवियस क्वेश्चंस थे उसमें अरिहंत की ही थी, उससे बस SSC CGL वगैरह लेवल की थी, उससे मैं बस प्रैक्टिस करती थी। और जो ऑफलाइन मैंने आनंद सर से पढ़ा था और वो किया था, बस रीजनिंग में।
तो रीजनिंग के लिए बेटा आपको प्रैक्टिस लगानी है, जैसा इनका अनुभव रहा है, 17वीं रैंक बहुत बड़ी बात है, तो इस अनुभव से आपको सीख सकते हो, क्योंकि अगर अनुभव से नहीं सीखोगे तो ठोकर खा के सीखोगे, लेकिन सीखना पड़ेगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा। बाकी जो है और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे मैंने 4 सब्जेक्ट और पढ़ाई को डिस्कस किया, लेकिन पढ़ाई से अलग भी बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमारे जो सक्सेस है उसमें योगदान देती हैं। तो मैं आप और भी बच्चों को कोई ऐसी चीज जो आपका आपके साथ कोई ऐसा आपको लगे कि हाँ इससे बच्चों को सीखने का मिलेगा, ऐसा कोई स्टोरी कोई हो, और या बाकी कोई ऐसी चीज और जो आप बताना चाहती हो बच्चों को बता दीजिए।
सर सबसे पहले तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि अगर जो बच्चा पढ़ना चाहता है तो वो लगन से पढ़े, अगर पढ़ने में मन नहीं है तो वो अपने को ज़बरदस्ती ना डाले पढ़ाई में। पढ़ना है तो पूरे शिद्दत से पढ़े, वही कामयाब होगा। और जैसे पेपर पास करने के लिए आपको कंटिन्यू रिवीजन और प्रैक्टिस आपको ज़रूर करनी है, और जो आप पर नहीं आ रहा है उसे आप नोट डाउन ज़रूर कर लें। जैसे आप प्रैक्टिस सेट लगाते हो जिसमें आप फिर उसे ये नहीं है कि प्रैक्टिस सेट लगाया और उसे करके छोड़ दिया, ऐसा नहीं, वो करो, फिर उसमें देखो कि हमने गलतियां क्या की हैं और क्या चीज़ हमें नहीं आई, तो फिर मैं उसे नोट डाउन करती थी। उसे नोट डाउन करके एक अलग नोट्स बनाए थे, उसे फिर रिवाइज भी करती थी टाइम टू टाइम, जैसे डे फिक्स कर लेती थी मैं, जैसे संडे को रिवाइज करना है या सैटरडे को, ऐसे करके। और सबसे बड़ी बात होती है कि फ़ोन से जितना हो सके वो दूर ही रहें, क्योंकि फेसबुक, इंस्टा, इनमें हम अंदर चले जाएं तो फिर पता नहीं चलता टाइम कितना ख़राब हो जाता है। इस वजह से मैं मेरे फ़ोन में इंस्टा और फेसबुक थे ही नहीं, मैं यूज़ नहीं करती थी। आपको अपडेट रहना है तो आप करंट पढ़िए, वो आपके एग्ज़ाम में भी हेल्प करेगी। और जैसे कि मैंने SI का भी एग्ज़ाम दिया था इससे पहले, तो मैं उसमें रह गई थी कुछ मार्क्स से, तो मैं भी डिप्रेशन में चली गई थी। मैंने उसमें बहुत मेहनत की थी, फिर भी उसका रिजल्ट नहीं आया। पर इसका मतलब ये नहीं है कि फिर हम पढ़ाई छोड़ दें। हम जैसे पढ़ाई छोड़ने का मतलब नहीं है, हम इतनी ऊंचाई तक आके रह जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि हम एक कदम और आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, आगे हमें कहीं ना कहीं सिलेक्शन मिल जाएगा। अब SSC GD में भी ऐसे बच्चे हैं जो अभी फाइनल से बाहर हुए होंगे, तो ऐसा नहीं है वो ऑल ओवर इंडिया के 1% लोगों में से हैं। तो अब ये नहीं कि उनसे कुछ होगा नहीं या वो कर नहीं पाएंगे। इसका मतलब आप थोड़ा सा और पढ़ेंगे, थोड़ा सा और पढ़ेंगे तो उससे आप अब कुछ ना कुछ आगे पा ही लेंगे। इसका जो होता है अच्छे के लिए होता है। मैं ऐसा ही में रही, लेकिन यहाँ पे मुझे SSF मिली तो मुझे लग रहा है उससे बेटर मुझे यहाँ मिल गई। तो जो होता है अच्छे के लिए होता है, उसमें निराश ना हो, बस यही मैं।
तो प्यारे बच्चों, केवल आपको लड़ते रहना है, हार नहीं माननी है। यही इनका कहना है कि जैसे यूपीएसआई में इनका सिलेक्शन नहीं हुआ या अदर एग्जाम्स में कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ तो इन्होंने हार नहीं मानी। इन्होंने केवल अपने आप को और मोटिवेट किया कि मैं बस यहां हूं, बस थोड़ा सा एक दो कदम और मुझे आगे चलना है और बस मैं सिलेक्शन के नजदीक हूं। तो इसी तरह से आपको लगातार अपने आप को मोटिवेटेड रखना है और लगातार, जैसा कि इन्होंने, मुझे जहां तक लग रहा है, मैंने सुना है तो उसमें मुझे लग रहा है कि इन्होंने प्रैक्टिस पर बहुत ज्यादा फोकस किया है। तो आपको भी ये पॉइंट समझना चाहिए, practice is essential part in selection. तो प्रैक्टिस तो बहुत ही जरूरी है। तो ये बच्चों आपको ये चीज ध्यान रखनी चाहिए। उसके अलावा आपको डिमोटिवेट नहीं होना चाहिए, डिप्रेशन का शिकार नहीं होना चाहिए, चाहे आप किसी भी एक एग्जाम में फेल हो जाओ, क्योंकि एक एग्जाम में फेल होना या दो एग्जाम में फेल होना ये हमारे करियर का समापन नहीं होता है बच्चों। आगे हमें और एफर्ट डालने होते हैं, एक दो कदम, एक स्टेप और ऊपर जाना होता है और उस स्टेप पर जाके जहां पर आपकी सफलता आपका इंतजार कर रही है वहां पर हमें पहुंचना होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो चलो आपको इस इंटरव्यू से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Okay, bye bye, take care all of you.